हेलो साथियों, आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम जो है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है और पूरे बेसिक से मैं आपको बताऊंगा। एक तरह से देखा जाए तो ये Foundation Class आपका होगा। देखिए, आपका जो भी Railway का जो आपका एग्जाम है, आपका जो एएलपी लगा हुआ है, एग्जाम लगा हुआ है आपका जो है, उसके बाद जो है देखा जाए टेक्नीशियन का एग्जाम हो गया, उसके बाद जो है आपका जो आरपीएफ जो है अभी जो है आपका आने वाला है और वो भी जो है जल्द से जल्द आपको जो है आ जाएगा। आरपीएफ का जो एग्ज़ाम आपका लगा हुआ है, फिर आपका एनटीपीसी लगा हुआ है, फिर आपका ग्रुप डी लगा हुआ है। इस तरह से एग्ज़ाम अगर Railway का देखा जाए तो बहुत सारे एग्ज़ाम को कवर करना होगा। और मैं जो बता रहा हूँ ये आपका जो है सब एग्ज़ाम को कवर करेगा। मैथ के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, पूरा Foundation Class मैं आपको दूंगा। तो आज स्टार्ट हम लोग करते हैं किस चीज़ को, कौन सा चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम में देखिएगा, सिस्टम जो है नंबर सिस्टम में जो है संख्या का होना, ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। कौन कौन सी संख्या जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे कहा जाएगा कौन सा जो है अभाज्य संख्या है, ऋण संख्या है, तो ऋण संख्या अभाज्य संख्या को ही बोलते हैं। आपसे क्वेश्चन दिया जाएगा रूट फाइव दिया जा सकता है इसमें ऑप्शन में, या फिर थ्री बाई फाइव दिया जा सकता है, या फिर जो है रूट जो है थ्री दिया जा सकता है, या फिर जो रूट फाइव बाई जो है सेवन दिया जा सकता है। इसमें से बताना कौन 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 सा जो है ऋण संख्या अभाज्य संख्या है। तो आपको जब तक पता नहीं होगा, संख्या के बारे में ज्ञान नहीं होगा, तो आप नहीं बता सकते हैं। तो उसी सब चीज़ों को जो ध्यान में रखते हुए पहले संख्या को हम लोग जो है पढ़ते हैं। कौन कौन सी संख्या होता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से डायरेक्ट आपके सवाल भी बनते हैं, संख्या से रिलेटेड जो है डायरेक्ट भी क्वेश्चन आपके बनते हैं। जैसे अगर देखा जाए पहला क्वेश्चन, पहला जो है अगर टाइप देखा जाए तो कौन सा हो सकता है पॉइंट, तो पहला जो है प्राकृतिक संख्या होता है। क्या होता है, तो प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या को क्या बोलते हैं हम लोग, इसको कहीं कहीं पे आपको जो है प्राकृतिक संख्या भी देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है, प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या। अगर इसको इंग्लिश में देखा जाए तो क्या बोलते हैं हम लोग, तो नेचुरल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नेचुरल जो है नंबर बोलते हैं। अब ये क्या होता है, तो गिनती की संख्या को, मतलब वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया, फाइव हो गया, इस तरह जितने भी संख्या होते हैं ना अनंत तक ले जा सकता है। इसको बोलते हैं प्राकृतिक संख्या बोलते हैं, इसको नेचुरल नंबर बोलते हैं। सेकंड नंबर में देखा जाए तो कौन संख्या लिया जा सकता है, तो आता है कौन सा, तो ये आता है पूर्ण संख्या आता है। अब ये पूर्ण संख्या जो है क्या होता है, तो पूर्ण संख्या जो होता है इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं हम लोग, तो होल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो होल नंबर जो है बोला जाता है। इसका अगर एग्जांपल देखा जाए तो क्या हो सकता है, तो जीरो सिर्फ इंक्लूड कर लीजिएगा। जो प्राकृतिक संख्या होता है, जो आपका प्राकृतिक संख्या होता है, नेचुरल नंबर होता है, उसमें अगर जीरो को इंक्लूड कर लीजिएगा तो ये आपका क्या हो जाएगा, जीरो हो गया, वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो ये सब जो संख्या जो आपको दिख रहा है ये आपको हो जाता है क्या, तो पूर्ण संख्या हो जाता है, होल नंबर हो जाता है। अगर थ्री नंबर में देखा जाए तो क्या होता है, तो सम संख्या है ना। सम संख्या जो है, या सम संख्या को क्या बोलते हैं, तो इवन नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इवन नंबर बोलते हैं। इवन नंबर क्या होता है, इवन नंबर होता है जो कि पूरी तरीके से जो है दो से कट जाए पूरी तरह से, उसको बोलते हैं हम लोग इवन नंबर बोलते हैं, सम संख्या बोलते हैं। जैसे दो हो गया, चार हो गया, छः हो गया, आठ हो गया, दस हो गया, बारह हो गया, इस तरह से जो संख्या आता है उसको बोलते हैं इवन नंबर बोलते हैं।
नेक्स्ट आता है फोर नंबर में कौन सा है ना, विषम संख्या। विषम संख्या क्या होता है? तो विषम संख्या जो कि पूरी तरीके से जो है दो से नहीं कटे उसको बोलते हैं हम लोग विषम संख्या बोलते हैं। विषम संख्या को अगर इंग्लिश में देखा जाए तो क्या बोलते हैं इसको? ऑड नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑड नंबर बोलते हैं। ऑड नंबर का एग्जाम्पल क्या हो सकता है? तो ये आपका जो है हो सकता है वन हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, है ना, फाइव हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, है ना, नाइन हो जाएगा, ये आपका जो है इलेवन हो जाएगा। ये आपके जो दिख रहे हैं ना, ये आपके जो है ऑड नंबर के एग्जाम्पल हो सकते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए फाइव नंबर में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फाइव नंबर कौन सा है आपका है? तो पूर्णांक संख्या। तो पूर्णांक संख्या को क्या बोलते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है ये पूर्णांक संख्या। पूर्णांक संख्या को बोलते हैं इंटीजर नंबर। इंटीजर नंबर से डायरेक्ट आपके क्वेश्चन भी यहाँ से बनते हैं, इंटीजर नंबर। अभी इंटीजर नंबर क्या होता है? तो इंटीजर नंबर में आपका ज़ीरो भी आता है, वन भी आता है, टू भी आता है, थ्री भी आता है, फोर भी आता है, फाइव भी आता है और माइनस वन भी आता है, माइनस टू भी आता है, माइनस थ्री भी आता है। मतलब इसमें पॉजिटिव वाले नंबर भी आते हैं, मतलब कि धनात्मक संख्या भी होता है और इसमें ऋणात्मक संख्या भी होता है और ज़ीरो भी आपके इंक्लूड होते हैं। अब यहाँ से दो चीज़ निकलता है, यहाँ पर इंटीजर जो है दो तरीके से देखा जाता है। कौन सा? एक जो है सम जो है पूर्णांक संख्या होता है और एक जो है विषम जो है पूर्णांक संख्या होता है। एक सम पूर्णांक संख्या होता है, एक विषम पूर्णांक संख्या होता है। सम में कौन सा आ जाएगा? तो सम में आपका जो है दो आ जाएगा, चार आ जाएगा, प्लस दो माइनस है ना दो लिख सकते हैं, है ना, प्लस माइनस जो है चार लिख सकते हैं, है ना, प्लस माइनस जो है छः लिख सकते हैं। मतलब कि प्लस भी आ जाएगा इसमें, माइनस भी आ जाएगा, प्लस भी ले सकते हैं, माइनस भी ले सकते हैं, प्लस भी ले सकते हैं, माइनस भी ले सकते हैं। अब ये तो क्या था, ये सम पूर्णांक था। अब विषम पूर्णांक में देखा जाए तो विषम पूर्णांक में माइनस वन प्लस माइनस जो है आ सकता है, प्लस माइनस जो है थ्री आ सकता है और प्लस माइनस जो है फाइव आ सकता है। ये तो था विषम के लिए था, विषम पूर्णांक के लिए। और जो है जीरो क्या होता है, तो जीरो जो है देखिएगा, जीरो किसमें इंक्लूड किया जाता है, जीरो को हम लोग शामिल करते हैं सम पूर्णांक में जो है शामिल किया जाता है। जीरो ऐसा संख्या है जो कि सम पूर्णांक संख्या इसको कहा जाता है। ये आपके क्वेश्चन में देखने को डायरेक्ट भी मिल सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं अगला पॉइंट कौन सा होगा।
देखिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग
कौन सा देखते हैं, तो परिमेय संख्या देखते हैं। परिमेय संख्या बहुत इंपॉर्टेंट, ये भी है आपका परिमेय संख्या। इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं हम लोग रेशनल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो रेशनल जो है नंबर बोलते हैं। अभी जब रेशनल नंबर बोलते हैं तो इसमें कौन कौन सा आता है, मतलब वैसी संख्या जिसको जो है p बटा q के रूप में हम लोग लिख सकते हैं। और क्या इसमें ध्यान रखने की जरूरत है, तो q बराबर जीरो नहीं आएगा, मतलब नीचे वाला कभी भी जीरो नहीं आएगा। और जो p और जो q होगा ये हमेशा क्या आएगा, पूर्णांक संख्या होगा। P और q जो है क्या ले सकते हैं हम लोग, पूर्णांक संख्या ले सकते हैं। पूर्णांक संख्या है ना होना चाहिए। P और Q क्या होना चाहिए, तो पूर्णांक संख्या जो है होना चाहिए, मतलब कि कौन सा नंबर, इंटीजर नंबर होना चाहिए। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए तो एग्जाम्पल के रूप में देखा जाए तो वन बाई टू ले सकते हैं हम लोग, वन बाई टू ले सकते हैं, और क्या ले सकते हैं, है ना, तो फाइव बाई सिक्स ले सकते हैं, टू भी ले सकते हैं क्योंकि टू नीचे कुछ नहीं रहने पर हम लोग वन लिख सकते हैं, फाइव भी लिख सकते हैं हम लोग, है ना, मतलब जिसको पी बाई क्यू के रूप में लिख सकते हैं उसको बोलते हैं परिमेय संख्या बोलते हैं। ठीक है, ये तो आ गया आपका, आगे भी और भी कुछ हो सकता है।
नेक्स्ट देखा जा सकता है कौन सा, अपरिमेय संख्या। अब ये अपरिमेय संख्या देखिए क्या होता है, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इरेशनल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इरेशनल जो है नंबर जो है कहा जाता है। इरेशनल नंबर में मतलब कि p बटा क्यू के रूप में क्या नहीं होना चाहिए, p बटा क्यू के रूप में नहीं होना चाहिए, उसको बोलते हैं हम लोग अपरिमेय संख्या बोलते हैं। इसमें क्या होता है, q equal to not zero, zero नहीं यहाँ पर आएगा, है ना, जीरो यहाँ पर नहीं आएगा, कुछ भी चीज़ आ सकता है पर यहाँ पर जीरो नहीं आएगा। और p और q होगा क्या, p और q जो है क्या होना चाहिए, यहाँ भी जो है पूर्णांक संख्या जो है होना चाहिए, यहाँ भी पूर्णांक संख्या होना चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए, अगर p by Q के रूप में नहीं हो तो किस रूप में आना चाहिए, आपका जो है ये रूट वाला टर्म आता है ना, ये रूट रूट फाइव हो सकता है, है ना, रूट थ्री हो सकता है, और क्या हो सकता है, तो ये आपका थ्री प्लस रूट थ्री हो सकता है। और देखा जाए तो क्या हो जाएगा, तो फाइव प्लस जो है रूट है ना सेवन हो सकता है, और क्या हो सकता है, तो फाइव प्लस जो है है ना रूट थ्री और
जो है है ना, रूट जो है सेवन हो सकता है। मतलब नीचे नीचे क्या नहीं होगा, जीरो नहीं आ सकता, मतलब कि रूट वाला टर्म जो है यहाँ पर आ सकता है। और भी जो है आप टर्म ले करके आगे बना सकते हैं। ये आपका इसका एग्जाम्पल हो गया। नेक्स्ट जब देख।
लोग जो एट नंबर, एट नंबर में क्या देखते हैं, तो वास्तविक संख्या देखते हैं। वास्तविक संख्या, इस संख्या बहुत इंपॉर्टेंट है। जब तक ले संख्या का ज्ञान नहीं होगा बाबू, तब तक ले जो है आप जो है नंबर सिस्टम को अच्छे तरीके से समझ नहीं पाएंगे। अब ये वास्तविक संख्या को क्या बोलते हैं, रियल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, रियल नंबर। अब रियल नंबर में क्या क्या आता है, इसमें आपका जो है, इसमें आपका ये परिमेय संख्या भी आ जाता है और अपरिमेय संख्या भी आ जाता है। मतलब कि परिमेय संख्या भी इसमें आ जाता है और प्लस जो है अपरिमेय संख्या को मिला करके जो है क्या बोलते हैं हम लोग, दोनों को मिला करके हम लोग वास्तविक संख्या बोलते हैं। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए तो एग्जाम्पल में जो है इसमें क्या आ सकता है, तो वन बाई टू भी आ जाएगा, फाइव भी आ जाएगा, नाइन बाई जो है टू भी आ सकता है, और जो है रूट थ्री भी आ सकता है, है ना, रूट फाइव भी आ सकता है, और जो है क्या आ सकता है, तो और देखा जाए तो root five plus two divided by जो है रूट सेवन भी आ सकता है। मतलब कि इसमें परिमेय भी आ जाएगा अपरिमेय भी आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आ गया। चलते हैं हम लोग नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग नाइन नंबर कौन सा भाज्य संख्या देखते हैं। अब देखिए भाज्य संख्या क्या होता है, बहुत तरह के बहुत बच्चों को दिक्कत होता है भाज्य संख्या और अभाज्य संख्या में दिक्कत होता है। अब भाज्य संख्या क्या बोलते हैं इंग्लिश में, इसको इसको बोलते हैं कंपोजिट नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कंपोजिट जो है नंबर बोलते हैं। इसमें अगर एग्जाम्पल देखा जाए कौन कहाँ स्टार्ट होता है नंबर, ये ये फोर से फोर हो जाएगा, है ना, सिक्स हो जाएगा, एट हो जाएगा, है ना, नाइन हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, है ना, उसके बाद जो है फोर्टीन हो जाएगा। इस तरह से आप नंबर ले सकते हैं। मतलब इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा, परिभाषा अगर देखा जाए तो वैसी संख्या जो एक से एक से भी कटे और स्वयं से भी कटे और अन्य किसी संख्या से भी जो है ये कट जाए, विभाजित हो जाए, उसको बोलते हैं हम लोग भाज्य संख्या बोलते हैं, आपका कंपोजिट नंबर बोलते हैं। अब देखिए ये फोर को अगर लेकर देख लिया जाए तो ये वन से भी जो है कट सकता है, टू से भी कट सकता है और जो है फोर से भी कट सकता है, है ना। एक से भी कटेगा और स्वयं से भी कटेगा और एक अन्य संख्या भी से भी ये कट सकता है, उसको बोलते हैं हम लोग भाज्य संख्या बोलते हैं। नेक्स्ट अगर देखा जाए कौन सा अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या जो भाज्य संख्या आपको समझ में आ गया होगा। अभाज्य संख्या क्या होता है, अभाज्य संख्या को क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं प्राइम नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर। अब ये प्राइम नंबर कहाँ स्टार्ट होता है, तो प्राइम नंबर जो है टू से स्टार्ट होता है। टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, सेवन हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, थर्टीन हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा। इस तरह से आपका आता है अभाज्य संख्या। अभाज्य संख्या जो है स्टार्टिंग कहाँ से होता है, तो टू से होता है। और जो भाज्य संख्या कहाँ स्टार्टिंग होता है, तो फोर से होता है। यहाँ पर जो है नोट बनाकर कुछ लिख सकते हैं, पॉइंट यहाँ पर डाल सकते हैं। क्या पॉइंट डालिएगा, कुछ पॉइंट डालिएगा। यहाँ पर लिखिएगा क्या कि ये टू जो है आपका, टू जो है टू, टू क्या है, ये अभाज्य संख्या है। क्या है ये टू जो है अभाज्य जो है, है ना, अभाज्य संख्या है, वो भी कैसा है, तो सबसे छोटी है। सबसे छोटी अगर अभाज्य संख्या आपसे पूछा जाए बाबू तो कौन सा हो जाएगा, ये आपका टू हो जाएगा। एक और पॉइंट देखा जाए, एक क्या है, तो एक जो है, एक जो नंबर आप देखते हैं ये ना तो जो है, ये ना तो भाज्य संख्या है बाबू, ये ना तो भाज्य संख्या है और ना ही, और ना ही क्या है ये अभाज्य संख्या है, ना ही भाज्य संख्या है और ना ही अभाज्य संख्या है। ये जो है एक जो है ना तो भाज्य संख्या है ना तो अभाज्य संख्या है ना। आगे देखा जाए तो एक और नंबर है आपका कौन सा, एक पाई जो है, पाई मैंने नहीं बताया है, पाई क्या है, तो पाई जो है, पाई क्या आता है, पाई जो है एक है ना, ये आपका जो है अपरिमेय संख्या है। पाई जो है अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या काहे है ये अपरिमेय संख्या, क्योंकि पाई का वैल्यू आप सबने रट लिया है कितना, बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात होता है। अगर पॉइंट में अगर देखा जाए तो थ्री पॉइंट वन फोर जो है आता है। अब ये जो है पाई जो है थ्री पॉइंट वन फोर आता है। और भी चीज़ आपको जो है पॉइंट के बाद जो यहाँ पर देखने को मिलेगा, इसलिए जो है यहाँ पर इसको क्या बोला जाता है, पाई जो है अपरिमेय संख्या है, मतलब पूरी तरह से कटता नहीं है। इसका भी दो टाइप यहाँ निकलता है, कौन कौन सा, एक होता है टर्मिनेटिंग बाबू, देखते हैं हम लोग अगले पेज में। हम लोग किसके बारे में बात कर रहे हैं, तो पाई के बारे में बात कर रहे हैं। पाई जो है क्या होता है, बाईस बटे सात होता है, आप सब ने रट लिया है इसका। अगर पॉइंट में देखा जाए तो थ्री पॉइंट वन फोर होता है, और भी जो है संख्या यहाँ पर नंबर आपको देखने को मिलता है। अब इस तरह के जब भी आता है आगे पूरी तरह से नहीं कटता है, मतलब कि तो यहाँ पर दो तरीके से निकलता है। एक जो निकलता है आपका टर्मिनेटिंग बोलते हैं उसको, टर्मिनेटिंग बोलते हैं, है ना। और एक जो है नंबर जो है क्या निकलता है, टर्मिनेटिंग डेसिमल होता है, एक डेसिमल इसी का प्रकार है। एक आता है नॉन टर्मिनेट, नॉन, नॉन जो है टर्मिनेटिंग होता है, नॉन टर्मिनेटिंग जो है, नॉन टर्मिनेटिंग जो है डेसिमल होता है, है ना। अब ये क्या होता है, अगर हिंदी में अगर देखा जाए डेसिमल होता है, हिंदी में अगर इसका जगह देखा जाए तो इसको बोलते हैं टर्मिनेटिंग को अवसान बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अवसान जो है दशमलव बोलते हैं इसको,
है ना, अवसान दशमलव आपको देखने को मिलेगा आपको, और इसको बोलते हैं गैर, गैर अवसान बोलते हैं। गैर अवसान जो है देखने को मिलेगा आपको, गैर अवसान जो है यहाँ दशमलव देखने को मिलेगा। अब ये क्या होता है थोड़ा हम लोग जिक्र इसको करते हैं। अब देखिए पूरी तरीके से अगर कट जाए, अगर यहाँ पर लिखा जाए कितना, है ना, तो इसको लिखा जाए वन बाई टू लिखा जाए, तो वन बाई टू को हम लोग क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट फाइव ले लिख सकते हैं हम लोग। ये पूरी तरह से कट जा रहा है। अगर भाग लगाएंगे दो से, दो से अगर वन में हम लोग भाग लगाएंगे तो यहाँ पर जो है जीरो आ जाएगा, तो पॉइंट देंगे, है ना, तो फिर यहाँ पर जीरो आ जाएगा, और दो पच्चीस कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। पूरी तरह से कट गया ये। तो पूरी तरह से अगर कट जाता है उसको बोलते हैं टर्मिनेटिंग बोलते हैं, है ना, मतलब पूरी तरह से क्या हो जा रहा है, पूरी तरह से कट जा रहा है। ये आपका हो गया क्या, है ना, टर्मिनेटिंग हो गया। अब नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है, एग्जाम्पल के रूप में लिखा जाए फाइव बाई थ्री। अगर फाइव बाई थ्री को अगर भाग लगाएंगे तो one point six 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 ये बार बार आ रहा है, बार बार आ रहा है ना, मतलब ये कट भी नहीं करेगा, ये आपका जितना हो सकता है आगे तक चला जाएगा। इसको बोलते हैं नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल बोलते हैं, गैर अवसान दशमलव बोलते हैं। अब जो है यहाँ पर जो है अगर कोई भी चीज़ रिपीट होता है ना, इसको बोलते हैं हम लोग क्या बोलते हैं, बार लगा हुआ है ना, इसलिए एक और इसका नाम हो जाता है क्या, अगर हिंदी में देखा जाए तो इसको बोलते हैं क्या, आवर्ती बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो आवर्ती दशमलव जो है एक और यहाँ पर नाम जो है हो जाता है, मतलब ये बार बार आता है। इंग्लिश में अगर एक और यहाँ पर नाम इसका जुड़ जाता है, क्या हो जाता है, रेकरिंग हो जाता है। क्या हो जाता है, तो रेकरिंग जो है डेसिमल जो है, रेकरिंग डेसिमल जो है यहाँ पर एक और नाम हो जाता है।